नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, Metal Stocks में जो हो रहा है वो शायद किसी को भी इस समय नहीं पता था कि हो सकता है। ऐसे में हमारी तो एक स्टॉक में बाइंग थी वेदांता में, बट अगर आप इसे फॉर्चुनेट और अनफॉर्चुनेट जो भी समझना है चाहे समझ सकते हैं। मैंने कल ही इस स्टॉक में कहा था 285 के समथिंग आ गया है, अब प्रॉफिट बुक करना चाहिए क्योंकि मैक्सिमम यहाँ से मुझे लगता है 291 के पास एक हर्डल आएगा, वहाँ रेजिस्टेंस फेस कर सकता है, नीचे आ सकता है, तो प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। एंड अगर दोबारा से 300 के ऊपर निकलता है राउंड फिगर में तो खरीदना चाहिए। मॉर्निंग में भी मैंने वेदांता के ऊपर एक पर्टिकुलर वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने आप सभी से कहा था कि ये स्टॉक 300 के ऊपर अभी चार्ट्स के अकॉर्डिंग 320 तक जा सकता है, जिसके पास है 290 से होल्ड करे, बाकी मेरे हिसाब से अभी यहाँ पे पोजीशन नहीं लेनी चाहिए जिस बड़े जिस जिस हिसाब से तेजी बनी है उस हिसाब से। लेकिन काफी शानदार मूव होता हुआ देखा है वेदांता में हमने आज और बहुत ही तगड़ा प्रॉफिट हुआ है। अभी मैं आप सभी के साथ कुछ स्टॉक्स मेटल के बारे में ही शेयर करूंगा। Metal Stocks में मेरे हिसाब से आज स्पेशली बिगिनर्स और जो लोग रातों रात अमीर होना चाहते हैं वो यहां खरीदना चाह रहे होंगे मेरे हिसाब से। लेकिन ये तेजी आ क्यों रही है कि आपको ये पता है, और ये तेजी कितनी टिकाऊ है, सस्टेनेबल है, इसके बारे में ही बात करने वाला हूं। और अगर आपको यहां से बाय करना है तो कौन सा स्टॉक बेस्ट हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के इन सब के बारे में बात करते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाता हूं। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मार्केट से रिलेटेड हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज इसको लाइक कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। चलिए सबसे पहले मैं आपको जरा बाजार का हाल बता दूं तो यहाँ आज का दिन ना एकदम अनएक्सपेक्टेड मूव रहा पूरे इस बाजार में, मतलब जो नहीं सोचा था वो होता रहा। केवल एक ही चीज सच निकली है, वो है IT stocks की पिटाई। वो कल भी सोचा था, आज पड़ी भी है। बाकी बाजार में आपने जो भी सोचा होगा सब उल्टा पड़ा होगा मेरे हिसाब से। आज सुबह उठते ही आपने माल बेचा है तो ऊपर आ गई मार्केट। कल आप रात से सोच रहे हो मार्केट गिरेगी, मार्केट में रिकवरी आ गई, जहां खुली उसके बाद नीचे दिखाई नहीं। बैंक निफ्टी तो अपने हाइज पे आ गई है, ऑल टाइम हाइज के पास। तो ये पूरा अनएक्सपेक्टेड मार्केट रहा आज का तो। लेकिन यहां एक आउट परफॉर्मर के रूप में सामने आए Metal Stocks, जिनके बारे में कोई नहीं सोच सकता था, जहां पे सबको यही लग रहा था यहां भी पिटाई बड़ी वाली पड़ेगी। लेकिन आज कहीं ना कहीं एकदम नीचे से निकल के आया और तेजी सी रफ्तार में ऊपर जाते दिखे, जिसकी शुरुआत वेदांता ने करी। वेदांता की तेजी के पीछे का जो मेन कारण है वो है वेदांता के जो चेयरपर्सन है अनिल अग्रवाल जी, उन्होंने काफी कमेंट्री में आज काफी बड़ी-बड़ी बातें बोली और मैक्सिमम उसी से रिलेटेड है जो दो दिन पहले खबर आई थी, जहां मैंने आपको शेयर भी करा था सेमीकंडक्टर चिप की जो इन्होंने प्रोडक्शन स्टार्ट करने वाले हैं उसके बारे में ही प्लांट लगने वाला है गुजरात में। और यहाँ पे कुछ इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स लाइक मोबाइल्स, टीवी एंड इस तरीके के कुछ प्रोडक्ट्स हैं, उसके लिए महाराष्ट्र में भी एक प्लांट लग सकता है। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होने वाली है इसी से रिलेटेड, और बाकी बढ़िया तेजी बन चुकी है। अब वेदांता में मैं आपके हिसाब से वही, मैं अभी भी अपने स्टांस पे सेम टू सेम हूँ कि अब मुझे नहीं लगता यहाँ पे खरीदारी करनी चाहिए। बाकी जब तक खरीदना था कंटिन्यू, मुझे मतलब नहीं था स्टॉक गिर रहा है, मुझे मतलब नहीं था कहाँ जा रहा है, कंटिन्यू बाय रिकमेंडेशन दी। बट अब मुझे लगता है ये सही नहीं है। कल भी मैंने प्रॉफिट बुक कहा था, हालांकि वहां से तो स्टॉक 10-15% और बढ़ गया, बट मेरे हिसाब से अब रिस्क रिवॉर्ड फेवर में नहीं है। तो ये तो होगी वेदांता की बात। लेकिन यहाँ पे काफी स्टॉक्स ऐसे हैं जो तेज उछाल देते हुए दिख रहे हैं। Steel stocks specially JSW steel, Tata steel, SAIL. क्यों दोस्तों? यूरोप में जो क्राइसिस चल रहा है एनर्जी का, जिसकी वजह से वहां की काफी सारी कंपनीज बंद हो रही हैं स्थायी रूप से, क्योंकि प्रोडक्शन कॉस्ट इतनी महंगी हो गई है, तो उसका फायदा directly indirectly Indian steel counters को पड़ेगा, स्टील कंपनीज को पड़ेगा। अब कौन कौन सी मेन हो सकती है? जेएसडब्ल्यू, टाटा स्टील, उनका यूरोप में अच्छा खासा कामकाज है। बट इनके लिए आपको यह भी समझना होगा कि वो वहां प्रोडक्शन करेंगे तो उनके लिए भी एनर्जी कॉस्ट ऊपर है, यहां से वो एक्सपोर्ट कर नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि एक्सपोर्ट ड्यूटी बहुत ज्यादा लगा रखी है गवर्नमेंट ने। तो ये आपको थोड़ा अपना माइंड बड़ा करके सोचना पड़ेगा, ठीक है। आज जो तेजी आई बहुत अच्छा है, बट अभी स्टील स्टॉक्स में आपको तेजी लेने जा रहे हो तो चार्ट्स के अकॉर्डिंग डेफिनेटली खरीद सकते हो, बट ये ब्रॉडर बेस जो आपको समझाने वाली बात है वो मैं समझा रहा हूं, ठीक है। खरीदने और बेचने की सलाह नहीं दूंगा। एक ही स्टॉक मुझे खरीदने के लिए समझ में आ रहा है, जो मैंने कल भी आपसे कहा था, उसी पे मैं सोच रहा हूं कि आपको बताऊंगा। बाकी मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि जो तेजी बन रही है और जो सामने दिख रहा है वो बिल्कुल मिसमैच है। वेदांता में तेजी बनी, उसके पीछे का रीजन है, लेकिन अगर आप बाकी Metal Stocks को देखोगे लाइक स्टील स्टॉक्स में ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। यूरोप में अगर बंद हो रहे हैं तो इनके लिए बेनिफिट नहीं है, क्योंकि अगर इन्हें वहां प्रोडक्शन करके माल बेचते हैं मान लीजिए, तो इनके लिए भी एनर्जी क्राइसिस है, इनके लिए भी प्रोडक्शन कॉस्ट ऊपर है, तो उसका कोई मतलब ही नहीं बनता। हाँ, बट डिमांड तो उतनी रहेगी, तो उसके हिसाब से थोड़ा फायदा हो सकता है, बाकी कुछ भी नहीं हो सकता। चलिए अब बात करते हैं जो मैं कह रहा हूं कि मुझे एक स्टॉक पसंद आ रहा है और क्यों आ रहा है, इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले कल मैंने आपको एक चीज सिखाई थी, how to check commodity prices. अगर आप सीख गए हो बहुत अच्छा है, नहीं सीखे हो पहली बार आए हो चैनल पे, मैं आपको बताता हूं। गूगल पे जाना है, कमोडिटी प्राइजेस ऑफ स्टील लिखिए, टॉप पे आएगा इकोनॉमिक ट्रेडिंग, उस पर ही क्लिक कर दीजिए, आपके पास सारे आ जाएंगे, एनर्जी के आ जाएंगे, मेटल्स के आ जाएंगे, एग्रीकल्चर के आ जाएंगे, सारे के सारे इंडस्ट्रियल्स आ जाएंगे। तो सारे के सारे आपके पास कमोडिटी के प्राइस विद नेम आ जाएंगे। यहाँ पे आप देखें एनर्जी, नेचुरल गैस आज भी ऊपर गया है, क्रूड की बात करें तो नीचे ट्रेड कर रहा है। अब मैं आपको बताता हूं जो हमारे रिलेटेड है, तो स्टील में फ्लैट दिख रहा है, कुछ भी तेजी नहीं दिख रही, फिर क्यों खरीदना। अब मैं जिस स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूं उसका नाम है आयरन ओर। आयरन ओर के कमोडिटी के प्राइसेस कल 3% ऊपर थे दोस्तों, आज 1.5% ऊपर है। जब 3% मैंने आयरन ओर के दाम देखे तो मैंने डायरेक्ट जाके स्क्रीन पे एनएमडीसी का शेयर चेक करा आपके सामने।
वो स्टॉक नेगेटिव था, मैंने कहा ये नेगेटिव नहीं होना चाहिए, ये ऊपर होना चाहिए, क्योंकि आयरन ओर के प्राइस यार तीन परसेंट उछल रहे हैं, स्टॉक नेगेटिव है, दैट मीन्स कुछ ना कुछ है, यहाँ तेजी बन सकती है। और आज भी डेढ़ परसेंट की तेजी है। तो मुझे एनएमडीसी का स्टॉक देखिए आज तो दो ढाई परसेंट रुपए ऊपर है लगभग, लेकिन चार्ट्स के अकॉर्डिंग भी ये स्टॉक ऐसा दिखता है कि ये बहुत स्ट्रांग है। इस स्टॉक में भी एक बड़ी तेजी आनी है जो इसको 140 तक ले जा सकती है। तो पोजिशनल मैं यहाँ पे आपको अभी भी कहूंगा आप बने रहिए, खरीदते रहिए। जिसके लिए आपको अगर छोटा सा एसएल तो 122, 121 का होगा। बाकी मैं कहूंगा एसएल ना रखें, कैश में खरीदें और रखें अपने पास, होल्ड करें। बाकी टाटा स्टील, जेएसडब्ल्यू स्टील, सेल, ये सारे स्टॉक अच्छे हैं, बट मैं अभी इन पे न्यूट्रल हूँ, ना मैं खरीदने की सलाह दे रहा हूँ ना बिकवाली की। जब मुझे लगेगा तो मैं डेफिनेटली दूंगा, जिसके पास है वो अपने हिसाब से होल्ड कर सकता है। हिंडाल्को 444 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो यहाँ ब्रेकआउट होगा, यहाँ पे 460 तक के लेवल्स बन सकते हैं, बट उसके नीचे ही अभी तो उसके ऊपर की क्लोजिंग मिलती है तो ये भी पॉजिटिव होगा थोड़ा। तो ये मेरी पूरी वीडियो Metal Stocks को लेकर, होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा मेटल से related. Thank you so much for watching this video, have a great day.